इस वक्त हम शाइस्ता परवीन के घर के बाहर मौजूद हैं। वो शाइस्ता परवीन जिसके ऊपर पचास हजार रुपए का इनाम है और पुलिस लगातार शाइस्ता परवीन की तलाश कर रही है। ये शाइस्ता परवीन का घर है। यहाँ शाइस्ता परवीन के पिता मोहम्मद हारून, जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस में रह चुके हैं, वो रहते थे। इसके अलावा शाइस्ता परवीन का भाई और पूरा परिवार यहीं इसी घर के अंदर रहता था। घर पूरा खुला हुआ है, लेकिन परिवार का कोई भी सदस्य इस वक्त घर के अंदर मौजूद नहीं है। जो आसपास के लोग जानकारी दे रहे हैं उसके मुताबिक जब अतीक और अशरफ का कत्ल हो गया था उसके बाद से ही ये पूरा का पूरा जो परिवार है वो यहाँ से गायब है, कोई यहाँ पर मौजूद नहीं है। और जो सामान जिस तरीके से अंदर बिखरा पड़ा है उससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि बहुत जल्दबाजी में यहाँ से घर छोड़कर चले गए। तस्वीरों के जरिए मैं आपको ये दिखाना चाहूंगा। ये देखिए, एक तलवार जो है वो यहाँ घर के बरामदे में एक तलवार जो है वो यहाँ पर पड़ी हुई है। इसके अलावा ये कमरा मैं आपको दिखाना चाहूंगा जहां पर तमाम जो कानून से जुड़ी किताबें हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये तमाम किताबें जो हैं वो यहाँ पर हैं और पूरा घर फैला पड़ा है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये शाइस्ता परवीन का जो भाई है उसकी तस्वीर है, ज़की अहमद। ज़की अहमद की तस्वीर यहाँ पर लगी हुई है और पूरा जो घर है वो बिखरा पड़ा हुआ है। तस्वीरें कैमरामैन आपको हेमंत सूद दिखा रहे हैं और आगे की तरफ अब हम बढ़ते हैं। देखिए घर में जिस तरीके से ये सामान सबका सब बिखरा पड़ा हुआ है। यहाँ पर बच्चों की कुछ साइकिल हैं वो यहाँ पर नजर आ रही हैं और अलमारी के अंदर भी जो कपड़े हैं आप तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं वो बिखरे पड़े हुए हैं। यानी कि जिस तरीके से जो परिवार अचानक से यहाँ से गायब हुआ है, कहीं ना कहीं बहुत बड़े जो सवाल हैं वो खड़े करता है। ये देखिए तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं कि जो कपड़े हैं वो यहाँ पर नजर आ रहे हैं। यहाँ जो कपड़े आपको नजर आ रहे हैं। इसके अलावा यहाँ एक टेबल पे प्याज पड़ी हुई है और इस कमरे की अगर हम बात करें तो ये जो कमरा है आप देखिए तस्वीरों के जरिए, इस कमरे में भी सभी सामान जो है लेकर कोई नहीं गया है। देखिए इस, ये संदूक खाली पड़ा हुआ है, इसमें कुछ सामान पड़ा हुआ है। ये जो अलमारी आप सामने देख रहे हैं इसमें से भी कुछ सामान निकाला गया है। तो कहीं ना कहीं पूरा का पूरा परिवार जो गायब हो गया है, कहाँ चला गया है, ये एकदम समझ से परे है। पुलिस लगातार शाइस्ता परवीन की तलाश कर रही है, लेकिन वो पुलिस के चंगुल से लगातार बचती हुई नजर आ रही है। पचास हजार रुपए का इनाम पुलिस ने शाइस्ता परवीन पर रखा हुआ है और लगातार पुलिस की जो कई टीमें हैं उसकी तलाश कर रही है, कई जगहों पर दबिश दी जा रही है, लेकिन शाइस्ता परवीन अभी तक पुलिस की गिरफ्त से बाहर है।